JTC Holidays प्रस्तुत करता है Maldives virtual tour. Male city Maldives की राजधानी है और उत्तरी माले एटोल के दक्षिणी किनारे पर स्थित है। हालांकि मालदीव भव्य द्वीपों का गौरवशाली वाहक है, फिर भी इस द्वीप समूह का आकर्षण आश्चर्यजनक कोमो कोको द्वीप के बिना अधूरा है। वाधू द्वीप मालदीव में एक सुंदर द्वीप है जो सुंदर समुद्र तटों, प्रतिष्ठित परिदृश्य और मंत्रमुग्ध कर देने वाली सुंदरता प्रदान करता है। सीनू एटोल के रूप में बेहतर जाना जाता है, एडू एटोल मालदीव का सबसे दक्षिणी एटोल है। मालदीव के सबसे लोकप्रिय पर्यटन स्थलों में गिना जाने वाला माफुशी द्वीप देश का सबसे अच्छा समुद्र तट बनाता है, जो अपने असंख्य मज़ेदार और रोमांचकारी गतिविधियों के कारण है। मालदीव के सबसे दक्षिणी एटोल में स्थित अड्डू सिटी माले के बाद मालदीव में देखने के लिए सबसे शहरी स्थानों में से एक है। उत्तरी माले एटोल में स्थित आर्टिफिशियल बीच मालदीव में घूमने के लिए सबसे खूबसूरत और शांत जगहों में से एक है। उत्तर माले एटोल यात्रा के प्रति उत्साही लोगों के बीच सबसे पसंदीदा मालदीव पर्यटन स्थलों में से एक है। स्पष्ट लैगून, छायादार ताड़ के पेड़, सफ़ेद रेत के समुद्र तट और एक शांत वातावरण के साथ फुलाधू मालदीव के सबसे शांत द्वीपों में से एक है। कॉनराड मालदीव रिजॉर्ट में स्थित मुराका एक भव्य दो स्तरीय अंडरसीज विला है। नलगुरधू द्वीप के रूप में लोकप्रिय सन आइलैंड मालदीव में देखने के लिए शीर्ष स्थानों में से एक है। शक्तिशाली ओवरहैंग्स, रंगीन प्रवाल भित्तियों, राजसी चट्टानों और खूबसूरत गुफाओं से अलंकृत बनाना रीफ को मालदीव की सबसे प्राचीन चट्टानों में गिना जाता है। वेल शार्क द्वीप के रूप में लोकप्रिय मामिगिली 2300 से अधिक लोगों को आश्रय देने वाला एक बड़ा द्वीप है। मालदीव ग्लोइंग बीच मुधधू द्वीप पर स्थित है, जिसे रा एटोल में वाधू द्वीप के रूप में भी जाना जाता है। अलीमथा द्वीप क्रिस्टल साफ पानी के साथ अपनी अपराजेय हरियाली से दुनिया भर के पर्यटकों को आकर्षित करता है। साफ पानी और ऊंचे ताड़ के पेड़ों के बीच स्थित फिहोलहोही द्वीप मालदीव में घूमने के लिए सबसे शांत स्थानों में से एक है। एम्बुधु फिनोल्हू द्वीप में प्रमुख आकर्षण इसके शानदार जल विला की अद्भुत व्यवस्था है।
मालदीव में घूमने के लिए सबसे शांत स्थानों में से एक है जो यातायात को खाड़ी में रखेगा और आपको पूर्ण शांति प्रदान करेगा, वो है मोहक बारोस द्वीप। अपने डिजिटल डिटॉक्स थेरेपी के लिए लोकप्रिय मिरिही द्वीप उन पर्यटकों का स्वागत करता है जो सभी डिजिटल मीडिया को दूर रखना चाहते हैं और बस आराम और कायाकल्प करना चाहते हैं। अपने नर्म सफ़ेद रेत समुद्र तटों के लिए व्यापक रूप से जाना जाता है, हुहेंधु द्वीप एक शांतिपूर्ण और अबाधित छुट्टी के लिए छुट्टियों का स्वागत करता है। साफ सियान नीले पानी और रेतीले समुद्र तटों को दिखाते हुए रंगाली द्वीप सबसे खूबसूरत मालदीव दर्शनीय स्थलों में गिना जाता है। दक्षिण एशिया में काफ़ी छोटे द्वीपों में गिना जाने वाला वेलिगांडू द्वीप समुद्र तट पर्यटकों को एक शानदार छुट्टी का अनुभव प्रदान करता है। अड्डू एटॉल पर सबसे दक्षिणी द्वीप गण द्वीप मालदीव में देखने के लिए सबसे एकांत अभी तक अविश्वसनीय रूप से सुंदर स्थानों में से एक है। राजधानी माले से लगभग सतासी किलोमीटर की दूरी पर स्थित धंगेठी एक छोटा सा द्वीप है जिसमें लगभग एक हज़ार लोग रहते हैं। मालदीव के लावियानी एटोल की राजधानी नेफारू को प्रसिद्ध कलाकार नेफारू दोहोको के द्वीप के रूप में जाना जाता है। माले की राजधानी से लगभग सड़सठ किलोमीटर की दूरी पर स्थित अंडाकार आकार का थोडू द्वीप तरबूज के विशाल उत्पादन के लिए लोकप्रिय है। कन्हुरा द्वीप साहसिक, उत्साही और हनीमून मनाने वालों को लुभाने वाला द्वीप है। माले लोकल मार्केट मालदीव में खरीदारी के लिए सबसे अच्छी जगहों में से एक है। द कॉनराड मालदीव में स्थित और समुद्र तल से पाँच मीटर नीचे स्थित इथा अंडरसी रेस्टोरेंट खाने के लिए मालदीव की खूबसूरत जगहों में से एक है। मालदीव के पहले अंडरवाटर नाइट क्लब के रूप में जाना जाता है, सबसिक्स में आपको वो सब कुछ मिल गया है जो आपको समुद्र के नीचे महसूस कराता है। भव्य इंटीरियर को प्रदर्शित करते हुए पाँच दशमलव आठ अंडरसी रेस्तरां आँखों के लिए एक अद्वितीय उपचार है। लग्जरी रिजॉर्ट OZEN का एक हिस्सा बनाते हुए माइनस सिक्स मीटर एक आकर्षक अंडरसीट रेस्तरां है जिसमें एक आलीशान माहौल और रोमांटिक सेटिंग है। राजधानी शहर माले से लगभग छियानवे किलोमीटर की दूरी पर स्थित धीगुरा को मालदीव में सबसे कम बसे हुए द्वीपों में गिना जाता है।
एक विशाल क्षेत्र में फैला द्वीप समूह का आधिकारिक बिकिनी बीच न केवल देखने के लिए मालदीव की खूबसूरत जगहें हैं, बल्कि उस आकर्षक समुद्र तट के शरीर को दिखाने के लिए भी हैं। स्पष्ट नीले लैगून और शानदार प्रवाल भित्तियों से घिरा उकुल्हास मालदीव में एक कम आबादी वाला और पर्यावरण के अनुकूल द्वीप है। मालदीव में घूमने के लिए सबसे सस्ती जगहों में से एक के रूप में जाना जाता है। मीधु रा एटोल का एक बहुत कम आबादी वाला द्वीप है। अपने आप को अराजकता से अलग करने और शांति और शांति पाने के लिए हलवेली द्वीप समूह से बेहतर कोई पलायन नहीं हो सकता है। रे देश में सबसे अच्छा पानी के नीचे के अनुभव प्रदान करते हुए हनीफारू खाड़ी मालदीव में देखने के लिए ऐसी जगहों में से एक है जो आपके दिमाग में एक यादगार अनुभव बना सकती है। रेनबो रीफ और गिरिफुशी थिला के रूप में भी जाना जाता है, एचपी रीफ को मालदीव के सबसे सुंदर पर्यटन स्थलों में गिना जाता है। दक्षिण पूर्व माले में स्थित स्वतंत्र सुनामी स्मारक एक शानदार स्मारक है जो 2004 की सुनामी में खोए चौहत्तर लोगों को समर्पित है। मालदीव में घूमने के लिए सबसे प्रसिद्ध धार्मिक स्थानों में से एक ग्रैंड फ्राइडे मस्जिद न केवल आध्यात्मिक साधकों बल्कि वास्तुकला प्रेमियों को भी आकर्षित करती है। सिनामाले ब्रिज के रूप में जाना जाने वाला China Maldives friendship bridge Male शहर को हुलहुले द्वीप से जोड़ने वाला दो किलोमीटर का लंबा पुल है। 1999 में निर्मित national art gallery Maldives Male में घूमने के लिए सबसे दिलचस्प जगहों में से एक है। JTC Holidays Private Limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।